Hello sun moon and rising Leos, welcome to my channel Dream Tarot. ये आपकी रिलेशनशिप में पास्ट PRESENT AND FUTURE की हवाले से reading है और ये जनरल कलेक्टिव मैसेज TIMELESS है और इसमें लाइक जब भी आप इस मैसेज को देखेंगे आप ये आपसे रेजोनेट कर सकता है और इसमें कोई टाइम लिमिट नहीं है और जितना आपसे रेजोनेट करे जस्ट उतना लें। अगर आप मेरे चैनल पे नहीं हो तो इसको सब्सक्राइब करें, मेरे दूसरे चैनल्स को भी सब्सक्राइब करें, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है। मेरे HEAVEN'S DREAM TAROT channel को आप फॉलो कर सकते हैं फॉर लाइव सेशंस एंड मेरे फेसबुक पेज को भी फॉलो कर सकते हैं फॉर लाइव सेशंस। एंड अगर आपको मुझसे पर्सनल reading चाहिए तो भी आप मुझसे मेरे इंस्टाग्राम पे कांटेक्ट कर सकते हैं। So let's start, let's see कि क्या मैसेजेस आते हैं आपके पास्ट PRESENT AND FUTURE के हवाले से आपके रिलेशनशिप में, लव लाइफ में past PRESENT AND FUTURE for Leos. Leos के लिए past PRESENT and FUTURE. Okay, underneath the deck आपके पास है six of cups, four of pentacles, six of cups. Okay, so बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन इनडिसीजन के बाद, कन्फ्यूजन इनडिसीजन के की वजह से आपने अपने आप को क्लोज्ड ऑफ किया था और आप जो है um, अब जो है या तो अपने पार्टनर को बहुत ज़्यादा मिस कर रहे हैं, उनको याद कर रहे हैं, पास्ट मेमोरीज़ को याद कर रहे हैं, या फिर आप रिकन्सिलिएशन चाहते हैं अपने पार्टनर से, या फिर कोई पास्ट पर्सन वापस आपकी लाइफ में आ रहा है इस टाइम फ्रेम में जब भी आप इस मैसेज को देखेंगे। सो यस, पास्ट में एक बहुत अच्छा लाइक ऑफ़र थी, एक लाइक एक दूसरे के साथ एक्सप्रेस करना अपने लव को, लव एक्सप्रेशन, और या तो अगर आप लोगों में ब्रेकअप सिचुएशन चल रही थी तो हो सकता है कि आपकी तरफ से, आपके पार्टनर की तरफ से इस ब्रेकअप को रिजॉल्व करने की कोशिश की गई हो, कॉन्फ्लिक्ट्स को रिजॉल्व करने की कोशिश की गई हो। सो लेट्स सी कि why this page of cup is here in past position. Um, yes, एक लाइक एक फ्रेंडशिप ऑफर, एक लव ऑफर के तौर पर uh, आपके पास एक रिलेशनशिप था। ये रिलेशनशिप एक बहुत लवली था, इसमें फ्रेंडशिप भी थी, लव भी था, सब uh, सब था, लेकिन स्टेबिलिटी नहीं थी, लाइक कमिटमेंट वाली कोई बात नहीं थी, बट लव और लाइक एक फ्रेंडशिप, लव और uh, की तरह था ये रिलेशनशिप। आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज थी पास्ट में इस रिलेशनशिप के लिए, देख लेते हैं कि लियोज़ के पार्टनर की क्या एनर्जी थी पास्ट में इस रिलेशनशिप के लिए। लियोज़ के पार्टनर की क्या एनर्जीज थी पास्ट में इस रिलेशनशिप के लिए।
आपके पार्टनर भी इस रिलेशनशिप में आपके पार्टनर की तरफ से लव था बहुत ज़्यादा और वो आपको बहुत ज़्यादा एडमायर करते थे, एज अ परफेक्ट पार्टनर अपने लिए देखते थे और लाइक आप उनकी ग्रोथ, आपको एज अ ग्रोथ वो लेते थे अपने रिलेशनशिप में। इस रिलेशनशिप में आपको बहुत ज़्यादा एक परफेक्ट पार्टनर की तरह देखते थे और आपको बहुत एडमायर करते थे, उनकी तरफ से लव बहुत ज़्यादा था। आपकी क्या एनर्जीज थी देख लेते हैं कि लियोज़ की क्या एनर्जीज थी इन पास्ट में। ओके, सो शायद आपने क्लोज्ड ऑफ सिचुएशन रखी थी। यहाँ पे भी फोर ऑफ कप है, फोर ऑफ पेंटिकल है, तो इट्स मीन कि आपकी तरफ से ब्लॉकेज सिचुएशंस थी, आपकी तरफ से लाइक आप उस तरीके से ओपन अप नहीं होते हो रहे थे जैसे वो आपको अपना लव जेस्चर शो कर रहे थे इन पास्ट में, या आपने अपने आप को सिक्योर या आपको कुछ इनसिक्योरिटीज़ थी इस रिलेशनशिप में। PRESENT कंडीशन में आप दोनों इस रिलेशनशिप को लाइक uh, आगे लेके जाना चाहते हैं, आगे बढ़ना चाहते हैं, कॉन्फ्लिक्ट रिजॉल्व करना चाहते हैं। यस, अगर कोई मैनिपुलेशन थी, कोई कॉन्फ्लिक्ट आप दोनों के दरमियान था, उसको आप लोग क्लियर करने के लिए या सॉल्व करने की कोशिश कर रहे हैं, या आपके पार्टनर ऐसा कोशिश कर रहे हैं इस तरह की। सो लेट्स सी कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज थी, एनर्जीज हैं करंट पोजीशन में, करंट सिचुएशन में। यस, आपके पार्टनर बैलेंस करना चाह रहे हैं, अब वो आपको गिव एंड टेक वाली एनर्जी में लाना चाह रहे हैं, या फिर वो चाहते हैं कि आप भी बैलेंस करें, या वो बहुत ज़्यादा जेनर जेनरोसिटी शो करें, लाइक आपके ऊपर बहुत ज़्यादा अपना प्यार निछावर कर रहे हैं। यस, आपको एक स्टेबल ऑफ़र करें, एक स्टेबल लाइफ ऑफ़र करना चाहते हैं, वो आपको प्रपोजल देना चाहते हैं, आपके साथ आगे बढ़ना चाहते हैं। अब देखते हैं कि आपकी क्या एनर्जी है करंट सिचुएशन में, आपकी क्या एनर्जीज़ हैं। आप भी इस रिलेशनशिप को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाना चाहते हैं, आप भी इस रिलेशनशिप की सक्सेस चाहते हैं इस पर्सन के साथ। अब करंट सिचुएशन में जैसे मैंने कहा कि रिजॉल्वमेंट चल रही है आप दोनों के दरमियान, तो आप भी सक्सेस चाहते हैं इस रिलेशनशिप में, तो आप, आप भी चाहते हैं कि नेक्स्ट लेवल पे जाए। पर इन फ्यूचर में आप दोबारा से स्टक फील कर सकते हैं, दोबारा से स्टक सिचुएशन आ सकती है, बट ये आपके माइंड की एग्जैजुरेशन हो सकती है। लाइक आप खुद से ये बात समझ लें, सोच लें कि आप स्टक हो चुके हैं। सो लेट्स सी कि why this eight of pentacle is here. Yes, कोई क्लैरिटी, किसी मैनिपुलेशन को, किसी चीज़ को क्लियर करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है यहाँ पे।
यस, कोई क्लैरिटी हासिल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। आपके पार्टनर कर सकते हैं लाइक किसी इशू को रिज़ॉल्व करने के लिए, किसी मिसअंडरस्टैंडिंग को रिज़ॉल्व करने के लिए आप लोगों को क्लैरिटी की ज़रूरत हो सकती है इन फ्यूचर में। लेट्स सी कि आपके पार्टनर की क्या एनर्जीज़ हैं होंगी इन फ्यूचर में, आपके पार्टनर किस तरह से रिएक्ट करेंगे, क्या उनका जेस्चर होगा, वो क्या करेंगे इन फ्यूचर में इस रिलेशनशिप के हवाले से। यस, उनको वो अपना डिसीजन लेना है, उन्हें उस डिसीजन के ऊपर वो पूरी तरीके से इम्प्लीमेंट करेंगे। अपना डिसीजन आपको बता सकते हैं आफ्टर दिस क्लैरिटी। आपके पार्टनर ही स्टक फील कर सकते हैं इस थिंग, और वो एक फूल की एनर्जी में नज़र आएंगे। लाइक वो अपने माइंड को थोड़ा सा यूज़ करने के बजाय शायद वो स्टक हो सकते हैं किसी नेगेटिविटी में और क्लैरिटी उनको नहीं मिल मिलेगी। कोई डिसीजन बनाने के लिए उनको क्लैरिटी हासिल नहीं हो रही होगी। सो लेट्स सी कि आपकी क्या एनर्जी होगी इन फ्यूचर। इन फ्यूचर में लियोज़ की क्या एनर्जीज हो सकती हैं। आप भी विजडम से काम लेंगे, आप भी जो है सोच समझ के कोई फ़ैसला करने करेंगे। लाइक आप किसी चीज़ में रश नहीं करना चाहेंगे, लेकिन आप रिज़ॉल्व करना चाहेंगे, चीज़ों को आगे लेके बढ़ना चाहेंगे। ओके, सो लाइक आप आ, अगर आपके पार्टनर रश करेंगे किसी चीज़ में, लाइक कोई जल्दबाजी करने की कोशिश करेंगे, तो आप उस उसमें लाइक विजडम से काम लेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे और चीज़ों को, मैटर्स को रिजॉल्व करने की पूरी कोशिश करेंगे। सो लेट्स सी कि आपके लिए एडवाइजेस क्या हैं from this romance angel oracle deck. What are, what are the advices for Leos? Playfulness to recapture romance, allow your inner youthful spirit to fun and shine. तो अगर आप यस, अगर आपको um, आपको अगर अपनी लाइफ में लव लाइफ में रिवाइवल चाहिए तो आपको इस तरह क्लोज्ड ऑफ होके रहना नहीं है, आपको अपनी प्लेफुलनेस को आगे लेके आना है। जैसे कि ये पेज ऑफ कप है, जैसे आपके पार्टनर लव शो कर रहे हैं तो आपको भी करना होगा अगर आप चाहते हैं इस रिलेशनशिप में रिजॉल्वमेंट। प्रेजेंट में क्या एडवाइस है for Leos? Engagement, your love life is ascending to the higher level of commitment. तो डेफिनेटली प्रेजेंट मूवमेंट में आप दोनों एक दूसरे के करीब आ रहे हैं, एक दूसरे अपनी रिलेशनशिप को, या तो आप लोगों की लिटरली इंगेजमेंट हो चुकी है, आप लोग इस रिलेशनशिप को आगे लेके बढ़ना चाह रहे हैं। फ्यूचर के हवाले से क्या मैसेजेस हैं?
Heart to heart conversation, honestly discuss your feelings with each other. तो डेफिनेटली यहाँ पर अपनी ऑनेस्टली डिस्कस करें अपनी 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 सिचुएशन को, क्लैरिटी चाहिए एक दूसरे को। अगर आप दोनों एक दूसरे के साथ आगे बढ़ना चाहते हैं तो आप लोगों को हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। ये आप लोगों के लिए मैसेजेस हैं। So definitely if it's resonates you, please let me confirm in a comment below. Like my video, subscribe my channel. Thanks for watching.